कोई ना कोई चाहिए प्यारे करने वाला जी हाँ दोस्तो बाइक चलाते हुए नौजवान ये वक्त और उनको लीट करता हुआ है खूबसूरत नौजवान ये गाना जब टीवी पर या प्र मोबाइल पर आज की युवा सुनते हैं तो उनका भी मन करता है कि ऐसे ही बाइक चलाएं और उनको एक खूबसूरत लड़की मिल जाए हलाकि मैं बात करना हूँ दीवाना फिल्म के बारे में जो किया थी 1992 में उस साल की सरवाधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक और ब्लॉकबश्टर म्यूजिक इतना जबरदस्त की साड़े रेकॉर्ड इसके म्यूजिक नहीं तोड़ दिये थे विस्तार से बाते करेंगे लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए बेल आइकन दवा दीजिए ताकि आपको वीडियो की जानकारी पहले मिल सके जी हाँ दोस्तों अब बिस्तार से बात करते हैं दीवाना फिल्म के बारे में राजकावर नाम के निर्देशक जो इससे पहले जिन्होंने सेखर कपूर को असिस्ट किया था उन्होंने दीवाना फिल्म को निर्देशन किया था और इसका जिम्मा उठाया था इसकी कहाने लिखी थी रडवीर पुस्प सहब ने कमाल के राइटर और गर मैं पटकथा की बात करूँ यानि कि स्क्रिन फ्लेकिस न लेखा था तो सागर सरहदी जो कि कमाल के पटकथा लेखक हैं कमाल के नाटक कार हैं कमाल के निर्देशक भी हैं उनकी फिल्म बाजार अगर आपने नहीं देखी तो देख डा लिए कमाल की फिल्म है बात करते हैं दीवाना के बारे में तो जी हाँ दोस्तों दीवाना पे नब्वी के दसक में जब इसका काम पूरा हो गया तो रवील पुस्प जी ने इसकी प्रोडूसर गुडू धुनोवा को इसकी स्क्रिप्ट दिखाई उन्होंने फिल्म को डन कर दिया अब फिल्म के लिए कलाकारो की खोच जारी हुई इससे पहले सनी देवो लनिल कपूर जैसे कलाकारो का मन्थन हुआ लेकिन फाइनली रिसी कपूर साहब को साइन कर लिया गया दस लाख का एमाउंट दे करके अब अभिनित्रो की बात आती है तो माधिस जितित का भी नाम इसमें शामिल था लेकिन के डेट्स नहीं मिल पाई तो दिव्या भारती को साइन कर लिया गया हलाकि सारुक खान ये फिल्म की पहली पसंद नहीं थी सारुक खान की जगा गुविंदा, नागारजुन और अर्मान कोहली इसकी पहली पसंद थे अर्मान कोहली के साथ कुछ द्रस सूट हो गये थे लेकिन उनका मतभेद हो गया इसके एक और प्रोडियोसर ललित कपूर के साथ जी हाँ, ललित कपूर की पतनी शवनम कपूर के साथ इनसाब की देवी के सेट प्यूट का कुछ मतभेद हो गया था इसके कारण उन्होंने ये फिल्म बीज में छोड़ दी और इस फिल्म में एंट्री होई सारुख खान की सारुख खान इसे पहले राजो बन गया जंटलमेन सूट कर चुके थे लेकिन ये उनकी दीवाना पहले फिल्म बनी किनी कारणों से वो पहले फिल्म नहीं बन पाई इससे पहले वो सरकस और दिल दरिया जैसे टीवी सेल में नजर आ चुके थे अब फिल्म जो है बननी सुरू होई उसके बाद फिल्म तो ब्लागबश्टर हो गई जिस तरह से इस फिल्म ने रिकॉर्ड बनाया पचास हपतों तक सिनेमा घर में चलती रही आप इसको गूल्डन जूली की स्रेडी में रख सकते हैं और कमाल की ऐसी फिल्म की इसके गाने कुल मिला करके साथ गाने थे 46.5 मिनट की अवधी वाले गाने जिसमें मिश्टर खान यानि कि सारुक खान के लिए विनूद राठोर ने आवाज दी और वहीं पर रिसी कपूर साहब के लिए कुमार सानू ने आवाज दी कुमार सानू और विनूद राठोर के अलावा इसमें अलकाया अगनिक और साथना सरगम जी की आवाज दिया अब को सुनाई देगी पाइलिया सांग हो चाहे तेरे दर्द से दिलाबाद रहा ये सारे गाने खुब ब्लागबस्टर हुए विनूद राठोर का गाया हुआ गाना और सारुक खान के उपर फिल्माया गया गाना जो कि मुंबई में मरीन ड्राइब पे घुमते हैं अपन गाना एकदम जबर्दस्ट अगर मैं इसकी शूटिंग लोकेशन की बात करूं तो उटी जील में इसकी शूटिंग हुई और उटी का बोटेनिकल गार्डन इसके लिए पसंदीदा जगे बना वहां पे कई फिल्मों के गानों की शूटिंग हो चुकी है तो शारुक खान क इस फिल्म की विजूटिंग वहां पे हुई थी कुछ हिस्से वहां फिल्म आये गये थे बाकी का हिस्सा इसका मुंबई में शूट हुआ अगर मैं इसके प्रेडूसर्स की बात करूं तो गुड्डू धनोगा के साथ लिलित कपूर ने भी इसको प्रेडूस किया था जी ह अमरीज पूरी नरिंदर के रोल में नज़र आए इसके अलावा शारुक खान जो है वो राजा के रोल में नज़र आए अलोक नाथ अज़र आए सुसमा सेट जो रवी के माता जी या रसी कपूर की माता जी का रोल उन्होंने प्ले किया था वो नज़र आई और मोहनीस बह बात करें तो नदीम सरवर का म्यूजिक और समीर के लिखे गाने खुब पसंद किये गए और तक्रीवन सतर से असी लाख प्रतियां 1992 में इसकी बिख चुकी थी इसके एलबम की बिख चुके थी और उस साल का सबसे ज़्यादा बिखने वाला एलबम भी ये बना था अगर मैं इसके बज़र की बात करूं जी हां दोस्तो तो आप यकीन नहीं मानेंगे कि 2.60 क्रोड यानि कि 2.60 क्रोड 60,0 क्रोड बज़र वाड़ी फिल्म ने तक्रीबन 16.20 लाग रुपए का वह उसाए किया था जी हां दोस्तों करोण 60 लाग रुपए में बनने वाली फिल्म ने 16.20 यानि 16 करोण 20 लाग करे उसाय किया था ये 1992 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली दूसरी फिल्म थी इससे पहले पेटा नाम की फिल्म ने 23 करोण 50 लाग रुपए चाप लिये जो अनिल कपूर माधू दिख्षित वाली है तो ये हमने इसके कुछ फैक्ट्स आपके सामने रखे वीडियो गर पसंद आया हो तो लाइक कीजेगा सबस्क्राइब कीजेगा अगर सारुक खान साब के फैन हैं बाकी इसके गाना इसके जितने भी गाने हैं तेरे दर्द से दिलावाद रहा और सोचेंगे तुम्हें और इसके अलावा तेरी उमीद तेरा इंतजार करते हैं हम तो सनुम्त से प्यार करते हैं ये सब गाने खूब ज़्यादा सुने जाते हैं पसंद की जाते हैं पॉप्लूर कल्चर में चैनल पर नए हैं तो फिर सेखवार कोंगा सब्सक्राइब के लिए ये वीडियो पुरा देखें मिलते हैं ये वीडियो में नमस्ते चैनल